Welcome back to my channel. दोस्तों, दिवाली आने वाली है, क्या आपने भी दिवाली की सफाई शुरू कर दी है? नहीं की है तो बहुत अच्छा किया है और कर दिया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत बढ़िया से ऐसे टिप्स जो बहुत इजीली आपके घर को डीपली क्लीन करेगा, आपके घर को सैनिटाइज भी करेगा साथ साथ, क्योंकि आजकल के प्रेजेंट सिनेरियो को देखते हुए हमारे घर को क्लीन करना ज़रूरी है, साथ ही साथ सैनिटाइज करना भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। आज मैं ऐसे आपको टिप्स बताऊंगी जिससे आप बहुत ईजी तरीके से अपने किचन को, वॉशरूम को, टाइल्स को, वॉल्स को, टेबल टॉप को, डोर्स को, सब चीज़ों को बहुत इजीली क्लीन और सैनिटाइज कर सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की है, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ये है दिवाली सीरीज़ का पार्ट टू। पार्ट वन आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था, अगर ये भी पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको लेना है एक मिक्सिंग बोल जिसमें आप इस सोल्यूशन को बना सकें। इसमें हम लेंगे एक बड़ा ग्लास पानी। कोशिश करें कि ड्रिंकिंग वाटर आप लें, अगर पानी साफ़ होगा तो और भी ज़्यादा बेटर होगा, तो ड्रिंकिंग वाटर का यूज़ करें। ये एक छोटा जग ले रही हूँ मैं पानी का, आप दो ग्लास पानी भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी। जितना बड़ा आपका कंटेनर हो, स्प्रे बॉटल हो, उतना आप बना लें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे half lemon juice. Half lemon को स्क्वीज़ करके उसका जूस डाल दीजिए इसमें। अब आपको एक स्पून के अराउंड कोई भी डिसइनफेक्टेंट ले लेना है, जैसे कि सैवलॉन या डेटॉल। एक स्पून के बराबर लेके इस पानी में डाइल्यूट कर लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन स्पून बेकिंग सोडा। खाने वाला जो सोडा होता है हमारे घर में आसानी से अवेलेबल होता है, तो एक स्पून उसका डालना है। इसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा सोल्यूशन तो तैयार हो गया है, बट इसका एक मेन इंग्रेडिएंट अभी बचा हुआ है जो मैं कंटेनर में फिल करते हुए बताऊंगी। पहले इसे मिक्स कर लें अच्छे से। उसके बाद कोई भी स्प्रे बॉटल, कोई भी कंटेनर, अगर आपके पास खाली कोई कंटेनर है तो वो भी ले सकते हैं। स्प्रे बॉटल हो तो बेस्ट रहेगा। इसे कंटेनर में फिल करने से पहले हमें डालना है ये ये है खड़ा नमक। मेरे घर में तो ये हमेशा अवेलेबल होता है। मैं इसे जब भी घर की क्लीनिंग कराती हूँ तो जो पोछा लगाते हैं, जो हम मॉपिंग करते हैं, उसके बकेट में मैं इसे डाल देती हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप टेबल सॉल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मैं डायरेक्टली इसमें डाल दूँगी। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि नमक से अगर आप घर की क्लीनिंग करते हैं तो घर बहुत ईजीली क्लीन हो जाता है, जर्म्स बैक्टीरिया किल हो जाते हैं और ऐसा ये भी माना जाता है कि नेगेटिव एनर्जीज भी दूर हो जाती हैं। तो यहाँ मैं नमक का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ये नहीं है ब्लॉक फॉर्म में तो आप स्पून से डाल सकते हैं जो हमारे पास। अब इसे हम फिल कर लेते हैं।
सो, अब हमारा होममेड क्लीनिंग स्प्रे बनके बिल्कुल तैयार है। इजीली आप इससे बहुत सारी चीज़ों को क्लीन कर सकते हैं। कुछ आइडियाज़ मैं आपको दे देती हूँ। आप इस सोल्यूशन से डेली अपने टेबल को क्लीन कर सकते हैं। डाइनिंग टेबल हो गया, सेंटर टेबल हो गया, जहाँ पे डेली बैठ के आप खाना खाते हैं। डेली हमारा ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर यही होता है, तो इसका क्लीन होना, सैनिटाइज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी किचन स्लैब को भी दिन में दो से तीन बार या तीन से चार बार इस सोल्यूशन से ज़रूर क्लीन करें। साथ ही साथ किचन टाइल्स को भी क्लीन करना ना भूलें, इन्हें हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं, बट यहाँ पे भी जर्म्स एंड बैक्टीरियाज अपना घर बनाने में बहुत ज़्यादा कामयाब रहते हैं, क्योंकि डेली हम कुछ ना कुछ खाना बनाते हैं और काफ़ी सारे स्टेन्स यहाँ पे आते हैं। नेक्स्ट हो गए आपके फ्रिज के हैंडल्स। दिन में मल्टीपल टाइम्स हम इसको टच करते हैं, इसको छूते हैं, बट इसे क्लीन नहीं करते हैं, तो इसको भी आप इस सोल्यूशन से क्लीन कर सकते हैं। इस तरह से सोल्यूशन को स्प्रे करके अपने डोर के हैंडल्स को ज़रूर क्लीन करें, स्पेशली मेन डोर के हैंडल्स को, और अंदर भी करेंगे तो अच्छा रहेगा। स्विच बोर्ड्स को आप क्लीन कर सकते हैं, बट मेन स्विच को हमेशा ऑफ करके, एमसीबी को ऑफ करके उसके बाद ही क्लीन करिएगा। और ये वेट नहीं होना चाहिए कपड़ा बहुत ज़्यादा, स्क्वीज़ करके उसके बाद ही क्लीन करिएगा, क्योंकि कई बार फ़ैन और लाइट्स ऑन करते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। गैस बर्नर को भी आप क्लीन कर सकते हैं। नॉर्मल रूटीन में तो आप सुबह और शाम क्लीन करते ही होंगे, दिन में एक से दो बार आप इस सोल्यूशन से भी क्लीन कर सकते हैं। सो गाइज, ये थे कुछ आइडियाज़ जिस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको ये होममेड स्प्रे क्लीनर ज़रूर पसंद आया होगा। अपने घर को, अपने आप को, अपने आसपास हाइजीन मेंटेन करें, सैनिटाइज करते रहें और जर्म्स एंड बैक्टीरिया से दूर रहें। पसंद आई है आज की वीडियो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ किसी और बढ़िया से वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.